अभी हम काफ़ी समय से देख रहे हैं कि एक vaginoplasty की इंक्वायरी काफ़ी आ रही है। अभी पेशेंट सामने से बोलते हैं सर्जरी के बारे में, तो ये vaginoplasty क्या है? Vaginoplasty ऐसा है कि जो इंटरनल जो पार्ट होता है, जो प्राइवेट पार्ट होता है फीमेल में, वो जो स्किन जो होती है, जो अंदर के mucosa होता है, अंदर का जो मसल्स होता है, वो लेक्स हो जाता है। लेक्स मीन्स रिलैक्स हो जाता है, वीक हो जाता है। तो इसका रीज़न क्या होता है? एक तो मेन तो चाइल्ड बर्थ के बाद जो विदाउट सिजेरियन जो नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी होते हैं, इसके बाद मल्टीपल प्रेगनेंसी के बाद वो वॉल थोड़ी वीक हो जाती है। दूसरा होता है एजिंग प्रोसेस। एजिंग प्रोसेस में एज के साथ थोड़ा मसल्स अंदर का वीक होता है और पेल्विक ऑर्गन जो होता है, जो लेडीज़ में जो पेल्विक ऑर्गन जो इसका जो बेड होता है, इसकी वजह से फीमेल पेशेंट को स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस, जब खांसी जब आती है तब यूरिन छूट जाता है, और रेक्टोसिल बोलते हैं, सिस्टोसिल बोलते हैं, ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो ये मेन एजिंग प्रोसेस है। प्री मेच्योर menopause होता है तो भी ये जल्दी से हो जाता है। एस्ट्रोजन जो हार्मोन्स होता है वो कम होने से जो वजाइनल वॉल होती है जल्दी से ड्राई हो जाती है। और इसके लिए सोल्यूशन क्या होता है, क्योंकि प्रॉब्लम की वजह से एक फंक्शनल भी होता है और कभी-कभी वो सेक्सुअल इंटरकोर्स में जो प्लेजर आता है दोनों पार्टनर को नहीं आता है। एक होता है लग्जरी है और एक नेसेसिटी है। तो काफ़ी लोग लग्जरी के लिए भी ट्रीटमेंट के लिए आते हैं, कभी नेसेसिटी होता है कि ये स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस जो बोलते हैं, जो पेल्विक ऑर्गन जो वीक हो जाते हैं, इसके लिए भी लोग ट्रीटमेंट के लिए आते हैं। तो ट्रीटमेंट का भी दो पार्ट है, एक सर्जिकल एक नॉन सर्जिकल। एक नॉन सर्जिकल vaginoplasty और एक सर्जिकल vaginoplasty. नॉन सर्जिकल में रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस आता है, फ्रैक्शनल CO2 laser आता है, अर्बियम ग्लास आता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी के साथ एक हाई फुट डिवाइस आता है, हाई इंटेंस फोकल अल्ट्रासाउंड। ये चार डिवाइस की मदद से जो वजाइनल की वॉल है, जो मीडियम माइल्ड टू मॉडरेट जो लेक्स हुई ना, उसको ट्रीट कर सकते हैं। सीवियर जो वजाइनल जो लैक्सिटी होती है वो डिवाइस से ठीक नहीं होती, इसके लिए तो सर्जिकली चाहिए। मतलब कोई कोई सर्जरी नहीं चाहते तो इससे डिवाइस से हो सकता है। और इसमें जो कॉन्ट्रैक्शन होता है वो लिमिटेड होता है, जो वजाइनल एकदम जो लेक्स हो जाता है वो करीब आता है, परंतु एकदम जो मसल लेक्सी हो जाता है और बहुत डायलेटेशन होता है, इसीलिए सर्जिकल करेक्शन ज़रूरी है। Radio frequency, fractional CO2 laser, erbium glass and HIFU, चारों डिवाइस अलग अलग कंपनी बनाते हैं और अंदर एक इसका डिस्पोजेबल जो प्रोब आता है वो वजाइना में इंट्रोड्यूस करता है और इसकी वॉल में से जो लेज़र रेस निकालते हैं वो अनवांटेड जो म्यूकोसल मेम्ब्रेन जो डैमेज होती है इसको रिमूव करते हैं और नीचे जाके कोलेजन फाइबर, इलास्टिक फाइबर को श्रिंक करते हैं। इन रिस्पॉन्स टू डेट जो फाइब्रोब्लास्ट बाद में जो डैमेज कोलेजन इलास्टिक फाइबर जो निकल जाते हैं, इसके बाद फ्रेश कोलेजन फाइबर और इलास्टिक फाइबर प्रोडक्शन करते हैं, तो इनडायरेक्टली वजाइनल वॉल टाइट होती है। इसमें पीआरपी इंजेक्शन भी आता है, वो अंदर इंजेक्ट कर देते हैं। काफ़ी फिलर इंजेक्शन भी आता है, जो non crosslink hyaluronic acid injection आता है वो भी अंदर दे सकते हैं। ये सब हुआ नॉन सर्जिकल। सर्जिकल में जो होता है वो vaginoplasty में जो लूज स्किन होती है इसकी mucosa भी रिमूव करते हैं और बाद में जो मसल जो होता है वो भी कट करके उसको करीब लाके ज्वाइन कर देते हैं। और ये सब इंटरनल पार्ट में होता है, इसीलिए बाहर से जो स्टिच आता है वो दिखता नहीं है और ये सब एब्जॉर्बल स्टिच होता है, अपने आप दो तीन हफ्ते चार हफ्ते में ये निकल जाता है। तो इसमें प्री पर पोस्ट क्या रखना है? प्री मीन्स प्री केयर में जो ब्लड टेस्ट रूटीन कर सकते हैं, जो ब्लड थिनर चलता है तो वो बंद करना पड़ता है, शुगर जो होता है वो कंट्रोल में रखना पड़ता है, प्रेशर होता है वो कंट्रोल में रखना पड़ता है, और एक physician fit for surgery certificate के बाद हम सर्जरी करते हैं। सर्जरी ऑन एन एवरेज एक घंटे से डेढ़ घंटे चलती है और सेम डे शाम को डिस्चार्ज होते हैं, थर्ड डे फॉलोअप में बुलाते हैं और सेवन डे बुलाते हैं और फिर एक महीने के बाद। और यूजुअली हम सेक्सुअल इंटरकोर्स तीन हफ्ते तक उसको मनाही करते हैं ताकि वो हीलिंग में थोड़ा डिले ना हो जाए। और usually surgery fifth day of the menstrual cycle करते हैं, अगर किसी को मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू है, ताकि जब हीलिंग तक नेक्स्ट जो ब्लीडिंग साइकिल आए तब तक हील हो जाए, अदरवाइज वो ब्लीडिंग से हीलिंग में थोड़ा डिले होता है। और इसका कोई मेजर साइड इफेक्ट नहीं है, एकदम सेफ है। फंक्शनल तो फ़ायदा रहता ही रहता है, साथ में जो दो तीन बच्चे बर्थ होने के बाद जो वॉल एकदम वीक हो जाते हैं तो दोनों पार्टनर ये सर्जरी से हैप्पी रहते हैं। आशा रखता हूँ कि इसमें आपका सब क्वेश्चन का आंसर आ जाए। फिर भी आपको कोई क्वेरी कंसर्न है तो हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल है, हमारा यूट्यूब चैनल है, इसमें ज़रूर से लिखे। हम सब आपका जो क्वेश्चन होता है इसको एड्रेस करने के लिए हमेशा तैयार है। Thank you very much.